स्वागत है फ्रेंड्स आप सभी का मेरे YouTube channel easy English class में। देखिए इस वीडियो के अंदर सिंपल प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस के बारे में बताऊंगा कि इनका ट्रांसलेट कैसे किया जाता है। बहुत इजी वे में बताऊंगा, इन्हें सरल तरीके से बताऊंगा, समझने का पूरा प्रयास करिए। देखिए, आप स्कूल क्यों नहीं जा रहे हो। देखिए ये तो पहचान तो आपको पता ही है, और पहचान के बारे में हमने पहले बताया है कि फर्स्ट टाइप सेकंड टाइप कैसे होते हैं, पूरे सेंटेंस की पहचान कैसे की जाएगी उसके बारे में मैंने पहले बता दिया है। अगर आपने पहली वीडियोस को पार्ट वन को नहीं देखा तो पहले उसको देख लीजिए। आप स्कूल क्यों नहीं जा रहे हो, तो यहाँ पर देखिए ये इससे पता चल जाता है कि यह फर्स्ट टाइप है। जब प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के बीच में आता है तो पता चल जाता है कि ये, अ, ये first type second type interrogative है। तो जब सेकंड टाइप होता है तो उसको ट्रांसलेट, जैसे जे-, कोई भी प्रश्नवाचक शब्द आता है तो उसका ट्रांसलेट पहले किया जाता है। जैसे क्यों है, ये एक प्रश्नवाचक शब्द है तो इसका ट्रांसलेट पहले करिए। आप स्कूल क्यों नहीं जा रहे हो, तो लिखिए वाई, वाई आर, देखिए यहाँ पर why are you not going to school, C H double O L school, last में क्वेश्चन मार्क निशान रहेगा। आप स्कूल क्यों नहीं जा रहे हो, तो why are you not going to school. उसके बाद <clears throat> practice ज़रूर करते रहिए आप लोग। आपका भाई स्कूल क्यों नहीं जा रहा है। अब देखिए यहाँ पर है कि आपका भाई स्कूल क्यों नहीं जा रहा है, तो सबसे फिर यहाँ पर यह सेकेंड टाइप है, प्रश्नवाचक शब्द हिं-, वाक्य के बीच में आया है तो इसका ट्रांसलेट पहले किया जाएगा। वाई, आपका भाई स्कूल क्यों नहीं जा रहा, तो वाई is your brother, ठीक है, your brother, B R O T H E R. देखिए ये पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पूरा सब्जेक्ट माना जाएगा, ठीक है, ये सिंगुलर माना जाएगा, इसलिए इज, इसको कभी भी your brother को प्लूरल में शुमार मत करना, ये सिंगुलर है इसलिए इज का प्रयोग किया है। तो आपका भाई, why is your brother not going to school, S C H double O school, ठीक है, ला-, जगह कम इसलिए यहीं पर शॉर्टकट में बना दिया, स्कूल लिखा है। वह बाराबंकी जा रहा है, तो अब यहाँ पर देखिए इसका ट्रांसलेट कैसे किया जाएगा। तो अब यहाँ देखिए ये, ये अफर्मेटिव सेंटेंस है, ठीक है, तो लिखिए he is going to school, ठीक है, लास्ट में फुल स्टॉप लगा दीजिए। अगर यहाँ पर शी होता तब भी यही सेंटेंस बनता है, she is going to school, ठीक है, सेम वही रहता है। यहाँ पर सिंगुलर सब्जेक्ट होगा तो इज का प्रयोग किया जाएगा, प्लूरल होगा तो आर का प्रयोग किया जाएगा, यानी ए आर ई, जैसे कि यहाँ पर किया गया पहले सेंटेंस में। और अगर आ, आई सब्जेक्ट होगा तो आई के साथ एम का यूज़ किया जाएगा। मोहन की गाय घास नहीं खा रही है, देखिए यहाँ पर तो यहाँ पर लिखिए मोहन, ठीक है, आप मोहन अपोस्ट्रोफी कामा फिर एस लगाइए, मोहन्स यानी मोहन की काऊ, ठीक है, गाँव गाय लिखिए, मोहन की गाय, मोहन से काऊ मोहन की गाय, उनकी गाय घास नहीं खा रही है तो is not, is not eating grass, G R A double S full, full stop लगाइए लास्ट में। आगे देखिए, क्या तुम्हारी गाय घास नहीं खा रही है, तो ये फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव है। कैसे पता चला? ये जब, अ, क्या शब्द वाक्य के प्रारंभ में आता है, शुरू में आता है, तो फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव होता है, तब इसकी इंग्लिश ने क्या की इंग्लिश जो वाट होती है वो नहीं लिखी जाती है, ठीक है। तो क्या तुम्हारी गाय घास नहीं खा रही है, तो लिखिए यहाँ पर, सॉरी हाँ कैप-, कैपिटल बनाइए, is your cow, is your cow not eating grass, G R A double S grass, last में फुल स्टॉप लग जाएगा यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। क्वेश्चन मार्क निशान रहेगा, चाहे फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव हो या सेकेंड टाइप हो, दोनों में क्वेश्चन मार्क का निशान लग जाएगा। देखिए आपकी माँ क्या कर रही हैं, आपकी माँ क्या कर रही हैं, ठीक। तो देखिए यहाँ पर अब क्या की इंग्लिश वर्ड देखिए, यह प्रश्नवाचक, ये सेकंड टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस है क्योंकि प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के बीच में आया है। सबसे पहले लिखिए what, what is your mother, M O T H E R, what is your mother doing, कर रहे हैं तो do miss करना होता है, I N G लगा दीजिए डूइंग, लास्ट में क्वेश्चन मार्क निशान। देखिए यहाँ पर इस जो लिखा हुआ है is your का, तो योर का ये पूरा सब्जेक्ट है, ये सिंगुलर सब्जेक्ट माना जाएगा, इसलिए इसके पहले इसका प्रयोग किया गया है। आगे देखिए लिखा है आप अपनी किताब पढ़ रहे हो, ठीक है, ये आप अपनी किताब पढ़ रहे हो, ये अफर्मेटिव में मत शुमार करना कि ये मत समझना कि ये अफर्मेटिव है, ये हम हो सकता है हम हमने किसी से पूछा तो क्या अरे आप अपनी किताब पढ़ रहे हो, तो ज़रूरी नहीं कि क्या शब्द से शुरू में आए, ठीक है, क्या शब्द से शुरुआत हो, वो अफर्मेटिव सेंटेंस नहीं है ये। अब ये सोचो कि अरे ये तो अफर्मेटिव सेंटेंस है, यहाँ पर ये क्वेश्चन मार्क निशान क्यों आ गया, ये गलत है, नहीं, यहाँ पर सेंस देखिए, अगर आप किसी से पूछना तो ज़रूरी नहीं कि उसमें सबसे पहले क्या लगाओ, आप अपनी किताब पढ़ रहे हो, ठीक है, आप क्या अपनी या मेरी किताब पढ़ रहे हो, आप मेरी किताब पढ़ रहे हो, तो जाहिर सी बात यहाँ पर पूछने की बात हो रही है, या पूछ रहा है कि सामने वाला, कि सामने वाले से पूछ रहा है, तो आप अपनी किताब पढ़ रहे हो। देखिए तो आप लिख-, लिखिए यहाँ पर is, sorry are लिखिए, are you reading your book, your book, last में क्वेश्चन मार्क निशान लगा दीजिए बस। नहीं, are you reading your book, आप अपनी किताब पढ़ रहे हो, आप ज़रूरी नहीं कि क्या लगा, अगर क्या लगा दो नहीं क्या आप अपनी किताब पढ़ रहे हो तब भी वो क्वेश्चन इंट्रोगेटिव माना जाएगा, और नहीं लगाया तो यानी नहीं पूछ रहा तो वो सेंस जो भाव निकलता है उससे पता चल जाता है कि वो पूछ रहा है। जब पूछ रहा है तो ये फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव है, तो are you reading your book, आप अपनी किताब पढ़ रहे हो, पूछ रहा है, ठीक है, आप अपनी किताब पढ़ रहे हो, तो अगर पढ़ रहा है तो यस, नहीं पढ़ रहा है तो नो। अगर अपनी किताब पढ़ रहा है तो कह दे, कह देगा यस, और अगर अपनी किताब नहीं पढ़ रहा है तो कह देगा नो। तो ये वह स्कूल जा रहा है, ठीक है, वह स्कूल जा रहा है, तो यहाँ पर बना दीजिए इसको he is going to school, S C H double O L school, last में फुल स्टॉप लगा दीजिए। देखिए यहाँ पर सिंगुलर सब्जेक्ट इसलिए इज का प्रयोग किया गया। अगर यहाँ पर कोई प्लूरल होता तो आर का प्रयोग किया जा-, किया जाता, अगर अग-, यहाँ पर आई होता तो एम का प्रयोग किया जाता, ठीक। आगे देखिए, मेरी गाय पानी पी रही है, तो माई काऊ, माई काऊ, देखिए ये माई काऊ ये पूरा सब्जेक्ट यहाँ से इतना हो गया, ठीक, इसको सिंगुलर सब्जेक्ट में शुमार किया जाएगा। तो मेरी गाय पानी पी रही तो my cow is drinking, D R I N K I N G, drinking water, ठीक है, W A T E R water, full stop लगा दीजिए। मेरी गाय पानी पी रही तो my cow is drinking water, full stop. यहाँ पर ये पूर्ण विराम लगा है, ठीक है, ये क्वेश्चन मार्क निशान नहीं है, ये पूर्ण विराम है, फुल स्टॉप लगा दीजिए। बस इस वीडियो को यहीं पर रोक रहा हूँ और इसी तरीके से आ, अगले पार्ट की अब दूसरे, दूसरी वीडियो बनाऊंगा तो उसको देखना, और मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी जो लेटेस्ट वीडियो है वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thank you so much.